हाँ जी स्टूडेंट, कैसे हैं आप? होपफुली आप बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से मन लगा के पढ़ भी रहे होंगे। तो आज की वीडियो है एफए में financial account में काफ़ी बच्चे कंफ्यूज है सर क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना है। तो आज हम किस चैप्टर में से कितने नंबर का क्वेश्चंस पूछा जाएगा और रिसेंटली आपका अनाउंस हो चुका है, आई थिंक 27 से आपका इंटरनल भी है, तो इंटरनल में भी पास होना आपको जरूरी है सभी सब्जेक्ट्स में। सिर्फ मैं financial account के बारे में बात करूँगा कि कैसे पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए, टोटल सारी चीजें। तो देखिए आपके financial account का सिलेबस अगर आप सही से समझते हैं तो बहुत छोटा सिलेबस है, बहुत छोटा। जैसे कि इसके अंदर क्या-क्या चैप्टर्स आपको पढ़ने होंगे और मैं उन्हीं चैप्टर्स को पहले लिख देता हूँ जो कि आपको पढ़ने चाहिए। सीक्वेंस वाइज आप पढ़िएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। यूट्यूब पे ऑल दो सारी की सारी प्लेलिस्ट पड़ी, पड़ी हुई है, वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। जो बच्चे लाइव क्लास लेना चाहते हैं, एप्लीकेशन पे लाइव क्लास भी होती है, ठीक है सर। यहाँ पे देखा जाए तो सबसे पहले आपने करना चाहिए दैट इज फाइनल अकाउंट। कौन सा चैप्टर करोगे सर आप? फाइनल, फाइनल अकाउंट, अकाउंट सबसे पहले आपने ये चैप्टर करना है, ठीक है ना। ये चैप्टर मैं इसलिए, वजह है इसके पीछे क्योंकि ये चीजें आप इलेवेंथ में सीख चुके हो, इलेवेंथ में आपने पढ़ लिया है, ठीक है। तो आपको ये करना है। और जिन बच्चों का साइंस था या फिर आर्ट्स था बैकग्राउंड, तो उनको इससे पहले जो मैं बता रहा हूं आपको थोड़े से इलेवेंथ स्टैंडर्ड के जो सिलेबस है टॉपिक कवर करना है। डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर दे रखा है, उनसे आप डिस्कस कर सकते हैं। सर मेरे बैकग्राउंड कुछ और था, सो दैट मैं ये चीज़ें नहीं कर पा रहा हूँ, समझ नहीं आ रहा है, तो आपको प्रॉपर गाइडेंस की जाएगी कि आप किस तरीके से ट्रैक पे चलें, ठीक है सर। इसमें से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा 19 नंबर का, 19 नंबर, ठीक है। इसमें से एक क्वेश्चन आएगा 19 नंबर का। सर कितने टाइम में खत्म हो जाना चाहिए? मैक्स टू मैक्स इसको 5 डेज में खत्म करिए, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। मैं पढ़ के खत्म करने वाली बात कर रहा हूं क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं है, ठीक है। दूसरे नंबर पे जो आपको चैप्टर लेना है दैट इज डेप्रीशिएशन, और डेप्रीशिएशन का नाम बदला हुआ है यहाँ पे, दैट इज आपका property plant and equipment, PPE के नाम से है, ठीक है। डेप्रीशिएशन में से भी आपका एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, दैट इज इसमें से भी एक क्वेश्चन आना है 19 नंबर का अप्रॉक्स क्वेश्चन इसमें से भी आएगा, 19 का आ सकता है, नहीं तो 10 का भी आ सकता है। तो 10 टू आपका 19 मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा इसमें से।
ठीक है सर। डेप्रीशिएशन चैप्टर वही जो कि आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था उतना तो है ही है, उसके साथ काफी सारे चेंज मेथड भी आगे आ गया है। इसको करने के लिए कितना टाइम लेना चाहिए सर? इसको करने के लिए भी आप फाइव डेज लीजिए। और आपने ऐसा नहीं है कि पांच दिन का मतलब आप कोई भी पांच दिन, आपको लगातार पांच दिन करोगे तब जाके आपको अच्छे से समझ में आएगा ये चीजें। अगर आपने गैप दे दिया कि सर आज कर लेते हैं फिर परसों कर लेंगे, फिर सारा रिदम खो जाएगा आपका। बहुत कम सिलेबस है सर। नंबर तीन पे क्या करना है सर, आपने इन्वेंट्री कर लो आप। सर इन्वेंट्रीज कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा? दस नंबर का पूछा जाता है जनरली ये। और सर इन्वेंट्री चैप्टर के नाम से ही है, that is A S two unit number two का पार्ट है। इसको करने के लिए मुश्किल से दो दिन। तो एक अगर जो बच्चे बहुत शॉर्टकट में रहते हैं ना, एक कुछ बच्चे जल्दी में रहते हैं यार जल्दी जल्दी, तो उनके लिए तो एक ये चैप्टर मिल गया आपको, ठीक है। मैं सिर्फ प्रैक्टिकल चैप्टर की बात कर रहा हूं यहाँ पे। इसके बाद कौन सा चैप्टर करना है सर? इसके बाद करना है आपको लीज। ऑलरेडी लीज के वीडियो भी मैंने यूट्यूब पे डालना चालू कर दिया है और इनफैक्ट खत्म भी हो गया है, बुक के क्वेश्चन सारे करा दिए। तो लीज करिएगा, कितना टाइम लगना है सर? टू डेज मुश्किल से। और टू डेज मैं बहुत ले रहा हूं, ये वन डेज में भी खत्म हो सकता है। तो आप टारगेट देखिए दस दिन और चार, चौदह दिन में आप बहुत सारा सिलेबस कंप्लीट कर चुके हो। इसके बाद आपको लेना है सर ब्रांच अकाउंट। इसके बाद आपको लेना है ब्रांच अकाउंट, ठीक है ना। यही सीक्वेंस फॉलो करिए, आपका सिलेबस निपटता जाएगा। ब्रांच अकाउंट में आपको लग सकते हैं पांच से सात दिन, थोड़ा बड़ा चैप्टर है, फाइव टू सेवन डेज लेंगे। इसमें से भी क्वेश्चंस पक्का, ऐसा इसमें से कोई भी चैप्टर नहीं है जिसमें से क्वेश्चंस ना पूछा जाए। और जो भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा अठारह से लेके दस से अठारह नंबर के बीच का क्वेश्चंस पूछा जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमारा एक चैप्टर बनता है सर, दैट इज डिपार्टमेंटल। इसके बाद हमारा चैप्टर बनता है डिपार्टमेंटल। इसके बाद बचता है डिपार्टमेंटल। सर डिपार्टमेंटल कितने नंबर का है? सर डिपार्टमेंटल को आपको करने के लिए थ्री डेज टू फोर डेज का टाइम लगेगा, ठीक है ना। ये डेज हैं, ओके, ये डेज हैं। तो आप ओवरऑल देखो ना, हम सिलेबस को अगर बड़े आराम से देखें, हम थ्योरी वाले पोर्शन को छोड़ दें तो पांच दिन, पांच दस दिन, दस और दो बारह दिन, बारह और दो चौदह, और चौदह और आप छह दिन मान लेते हैं एवरेज, चौदह और छह आपके बीस, पच्चीस, यानी ऑलमोस्ट आप पच्चीस दिन में, ट्वेंटी फाइव डेज में आप फुल सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। हाँ, अब कुछ चैप्टर मैं बताने जा रहा हूं जो आपको पढ़ने हैं अगर टाइम मिले तो। आएंगे उसमें से क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन मैंने वो चैप्टर यहां लिखे हैं जिसको तो आता ही आता है एग्जाम में, ठीक है ना सर। जैसे कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो आपको करना है, ये मैं पूरा का पूरा अच्छे से करा दूंगा आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ठीक है ना। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पूरा करना है। कौन कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है सर? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपका 9 है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपका 4 है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपका 26 है। ये आपका 2 दिन में पूरा कंप्लीट हो जाएगा अगर मैं पूरा डिटेल में लेके जाऊं तो। इसके बाद सर एक चैप्टर और बचता है, दैट इज सबसे बड़ा चैप्टर है एनपीओ, इसे बोलते हैं हम नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। दूसरी बात, जो आपके एसओएल की किताब है उसके अंदर कुछ चैप्टर गलत प्रिंट हुए पड़े हैं, जैसे सिंगल एंट्री सिस्टम आपका सिलेबस का पार्ट ही नहीं है लेकिन उसमें डाला हुआ, वो मिसप्रिंट है या फिर जो भी चल रहा है चलने दे। बाकी du का टोटल सिलेबस यही है। आपको जो मैंने ऊपर मार्क किए हैं ये चैप्टर आप सीक्वेंस से करिए, उसके बाद टाइम बचेगा तो एनपीओ और इसके ऊपर फोकस करेंगे। अगर आपने पहले एनपीओ चैप्टर उठा लिया, मान लेते हैं सबसे पहले ही आपने देखा बड़ा चैप्टर कंप्लीट करते हैं नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, तो आपका एक भी चैप्टर नहीं हो पाएगा एग्जाम तक। मैं पहले क्लियर कर दूं आपको, मैं एज अ पास्ट एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूं कि आपने क्या करना है और क्या नहीं करना है। समझ में आई बात आपको? तो ये आपका पूरा का पूरा 25 डेज टू 30 डेज में पूरा सिलेबस आप बहुत आराम से कंप्लीट कर सकते हैं। जो बच्चे एप्लीकेशन पे जो है, मैं डाल रहा हूं एप्लीकेशन पे इस वीडियो को भी, <clears throat> तो जो स्टूडेंट एप्लीकेशन पे वो भी यही सिनेरियो study plan पूरा का पूरा यही फॉलो करें। और मैं यूट्यूब पे भी डाल रहा हूं, यूट्यूब पे भी वीडियो अवेलेबल है, लेकिन यूट्यूब पे थोड़ा स्लो वीडियो आ रहा है अभी, तो वो आती जाएगी धीरे धीरे। अगर जिस स्टूडेंट को लगता है कि सर हमें लाइव क्लास चाहिए, डाउट चाहिए, तो आप जाके यूट्यूब से भी आप ले सकते हो, मतलब सॉरी एप्लीकेशन पे आप बाय कर सकते हो कोर्स। डिस्क्रिप्शन में आपको सारी डिटेल है, आप जाइए, जो बेस्ट से बेस्ट डिस्काउंट होगा वो आपको मिल जाए, आप जाके बाय कर सकते हैं। इसके अंदर लाइव क्लास रेगुलर है आपकी, regular live class in the sense कि आपका रेगुलर क्लास कब कब होगी सर? मॉर्निंग में एक दिन और एक दिन इवनिंग में। अभी फिलहाल हम ब्रांच चैप्टर चला रहे हैं, उसके अंदर लाइव क्लास में ब्रांच खत्म होने वाला है, इसके बाद फिर डिपार्टमेंटल होगा, फिर और अदर चैप्टर्स होंगे, ठीक है ना। तो उसके अंदर पूरे एग्जाम तक बने रहेंगे। तो इस तरीके से आप कंप्लीट कर सकते हैं पूरा सिलेबस। आप बिल्कुल भी टाइम खराब ना करें, बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़ते रहें और होपफुली आपको थोड़ी मदद मिलेगी इससे कि कौन से चैप्टर पहले हमें पिक करना चाहिए। तो थैंक यू सो मच। अपने दोस्तों को शेयर करिए, क्योंकि सेमेस्टर 1 ऐसा सेमेस्टर होता है मेरे लिए भी और आपके लिए भी कि बच्चों को कन्विंस करना, नए टीचर से जुड़ना और बच्चे नए टीचर के साथ फैमिलियर होने में काफ़ी टाइम लगाते हैं। शायद मेरी बातों का आपको यकीन भी ना हो रहा हो कि पता नहीं सर कैसा कराएँगे या नहीं कराएँगे, लेकिन सच्चाई जो है वो 1 से 2 साल लग जाते हैं बच्चों को पता होने में कि नहीं यार सर सही कह रहे थे, तब तक वक्त निकल जाता है। तो बस आप इस चीज़ को रखिए, ट्रस्ट करिए, अपने सीनियर से पूछिए, वो इसी तरीके से पढ़ते आए हैं और इसी तरीके से बहुत अच्छे नंबर लाते आए हैं। तो होपफुली आपको समझ आया होगा। थैंक यू सो मच। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर।